हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक और फिर से आई चलते हैं बिहार सुआ की दाजा खबरों क्यों लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइम नी क्या तो कर लें जिससे कि आपको बिहार सुआ की दाजा खबर रोजाना मिलती रहे पहले रबड़ी कवर उत्तर प्रदेश से लोगसभा चुना लड़ सकते हैं नितिश कुमार जेडियू अधक्ष बोले फोलपूर अमेटकर नगर और मिर्जापूर से ओफर मिल रहे जेडियू के राजियू से नितिश कुमार के लिए चुना लड़ने का ओफर मिल रहा नितिश कुमार उत्तर प्रदेश के फोलपूर अमेटकर नगर या फिर मिर्जापूर से चुना लड़ सकते हैं जेडिव की राश्य अधक्ष ललन सिंग ने कहा कि इन तीनों जगों के कार्यकरताओं की इच्छा हिया है कि नितिसक्मार वहाँ से लोकस्भा का चुना लड़े यही नही मीडिया से बाचित में जेडियू की राश्य अधक्ष ललन सिंग ने P.K. को व्यपारी और बीजेप से वांके कारेकरताओं ने लोक्स बाहत चुना लड़ने के लिए आमंत्रित करना शुरू कर दिया है अगली कोर भागलपूर में एकी परिवार के तीन सदस्यों की हत्या का प्रियास भागलपूर जिले में एक ही परिवार के तीन सदस्यों की सुए हुए अवस्था में धारदार हतियार से हत्या करने का प्रियास किया गया एक ब्रिद्य मैला की हालत गंफिर बनी है घटना की सुचना मिलते हैं मौकिया पर पुलिस पहुच कर सभी घायलों को भागलपूर के माय गंज अस्पताल में भरतिक राय गया है सभी घायल एक ही परिवार के हैं जनकी पहचान नाचनगर थनाचितर के रत्तिपूर बैरिया जज ने दिया नोटिस पहार के उपर मुख्यमंतरी मुस्किन में पढ़ सकते हैं दिल्ले इस्थित विशेष कोट ने केंदरी अन्वेंसन ब्यूरो की आचिका पर तेजस्वी आदब को नोटिस जारी कर दिया है अगर CBI की आचिका मंजूर हो जाती है तो तेजस्वी को CBI से खुले आम पंगा लेना बड़ा महगा CBI ने रेलबे से जुड़े घुटाले के मामले में पिछले दिनों बिहार में कई जगा चापे मारे थे इस दोरान राश्टी जंता दल से जुड़े कई नेताओं के ठीकानों पर CBI ने तलासी ली थी इन चापों से नराज त को धलकाने वाली टिपनी दे थी सुत्रों की माने तो CBI ने इसी आधार पर उनकी जवानत याज का नाम अंजूर करने के लिए बिशेज जच से गुहार लगा दी है CBI ने दावा किया कि तेजस्वी आदव अपनी ताकत का इस्टेमाल कर CBI अफसरों को धमका कर जाज प्र स्टीफ की विशेज टीम ने बकसर स्टेशन के पास से ग्रफतार किया है एटीजे ओप्रेशन एवा मुंगेर स्पी के नर्देश पर स्टीफ की विशेज टीम ने या कारवाई की स्यांपूर थाना चेतर के गोबड़ा गाउं करेने बाला गोपाल दास पर हवेली खड़ भागलपूर जिले की अकबर नगर थाने में मामले दर्ज हैं पूलिस अरसे से गोपाल दास की तलास में जूटी थी पर सफलता नहीं मिल रही थी छपे मारी अभियान में मुंगेर के स्टीफ डियस पी रहमत अली भी साथ थे अगली खबर तेस्वी अदब की बड़ी घोसना स्वास्त विभाग में साथ हजार पदोपर होगी पहली लापरवा डॉक्टरों को ही चिताया तेस्वी अदब दे सत्ता में आने की वाद से लगतार एक्सल मोड में आ चुके हैं बिहार के युवाओं से किये गए बादे क को पूरा करने के लिए लगतार एलान कर रहे हैं और आराम एक सरकारी कारेकरम के मंच से एलान कर दिया कि जल्दी स्वास्त विभाग में साथ हजार पदोपर नुक्ति की जाएगी उप मुख्योंतरी सा स्वास्त मंतरी तेस्वी अदब ने कहा कि कुछ लोग फालतों की ब बक्सेंगे भी नहीं अगली खोर दरवंगा का सरपंच निकला सराप तसकर पत्न में गिरफतार किया इया सराप की बड़ी खेब भरावंत की गई राजानी पट्टा के पत्रकार नगर ठाने की पुलिस ने दरवंगा जिले के सरपंच द्याननंद को सराप मामले में जी वहां से पुलिस को सराप की कई बोतले मिरी पत्रकार नगर ठानेदार मनोरणजन भारती के मताबिक आरोपित सरपंच का घर कंकलवाग ठाना इलाके में आता है लिहाजा उसे कंकलवाग पुलिस के हवारे स्वाब दिया गया अगली करो मुझपरपूर रंगदारी केस में बेजय सिन्हा का बड़ा औरोप जेडियू कारे करता हैं डेड़ करोड मांगने वाले बिहार विदानसवा में नेता परतिपक्ष बेजय कुमार सिन्हा ने आरोप लगाया कि मुझपरपूर में देपसाई के परतिस्ठान प और वो सरकार के सनक्षन में हो रहा है अपराथों को बरदास्त नहीं कर सकता लगें लगें वार साथ के लिए एक मयला परतियासे नमांकर करने पहुचे थी उसके साथ बड़ी संक्षा में समर्थक भी थे कि अब आगिस्तान के समर्थन में नारेवाजी करने से नावांकन अस्थाल में अपरा तप्रिय का महल बन गया। बताए जाला कि नावांकर अस्थल पर बड़ी संख्या में पुलिस बलतेनाद थे मगर किसी ने नारेवाजी करने वालों को नहीं देखा अगली को दिवाली और छट में बिहार आने वाले यातरी ध्यान दे देर की तो नहीं मिलेगी ट्रेन की टिकट पित्रपक्च खत्म होते ही तेवारों का मौसम सुरू होने वाला है इसके साथ ही बिहार से गुजरने वाले ट्रेनों में भीड बढ़ जाएगी या हर साल की समस्या है दिफावली और छट से पहले बिहार में आने के लिए और इसके बाद बिहार से बापस लोटने के लिए ट्रेन में टिकट मिलना असंबब हो जाता है इस खास मौकी के लिए लोग दो से तीन महेने पहले ही ट्रेनों में टिकट बुक करा लेते हैं अगर आपने ऐसा नहीं किया तो जल्ली कर लें यहां आपको बिहार से 24 शिकंदराबाद, बैंगलोरू, मुंबई, एमधाबाद, देल्ली, लोदियाना, गुवार्टी और हाव भाजबा के नए प्रबारी बने के वाद पहली बार भार बीहार आ रहे, पिसले सब्ता ही बिनूत टाबडे को बिहार भाजबा का प्रबारी बनाया गया था, बिहार में महाकरबधन की सरकार बनने के वाद लगATAर सियासि उठापटक चल रहे है, भाजबा नितला गतार के मंत्रियों पर हमला वर हैं ऐसे में बिनोत ताबड़े का बिहार आना बेहत खास माना जा रहा है अगली ख़र बिहार में भी किसान उगा सकते हैं चाय मिल रही है 50 विशत सबसीड़ी आज पुरी दुनिया की जुवान पर असम गुवाहटी दारजलिंग और जम्मू कास्म पर अबर की चाय का चसका चड़ चुका है भारत में तो चाय के सौकिन है ही साथी जारतर देशों में भारती चाय का निर्याद भी किया जा रहा आपको बदादे कि बिहार के किसंगंज में 35 एक्टियर 6 में चाय की बगान फैले हैं जिसी राजसरकार की तरब से बिहार की चाय का टैक भी मिला हुआ है इसी के बाद किसंगंज में उपजी चाय को आज पूरी दुनिया में पहचान मिल रही इसी तरजबर चाय की खेती का विस्तार करने के लिए बिहार सरकार के द्वारा राज्जी के किसानों को 50% तक सबसीड़ी का प्राभधान में किया गया है चीते को कुनो नेशनल पार्क के बाड़े में छोड़ा इसके चार गंटे के बाद चीतों को खाना दिया गया चीतों ने इस दोरान पाने भी पिया बाड़े में आने के बाद करीब ए घंटे तक चीते सेमे वे से दिखे चीते बाड़े में एक पेड़ के नीचे बैठे र देश की सरजर्मी पर पहला कदम रखा। प्रधान मंत्री मोधी ने कुनों नेसल पार्क में बॉक्स खोल कर दो चीतों को कुरेंटीर बाड़ में छोड़ा था। रिकोर्डेट भासर में पिया मोधी ने चीते भेजने के लिए नामी विया का अभार माना। पिया मोधी ने चीता मित्रों से कहा कि कुनों में चीता फिर से दोड़ेगा तो यहां बायो डाइवर सीटी बढ़ेगी यहां विकास के समावनाएं भी जर्म लेगी रोजगार के अब सब भी बढ़ेंगे। जब दोनों देशों की सेनाओं के भी स्तनाओ बढ़ा था तब से भारत चीन ने अपने अपने सैनेकों को पेट्रोलिंग पॉइंट 15 के पास तैनाद किया गया था और यहां उसने बहुत बड़ी पोस्ट बनाई थी अलाकि लगतार बाचित के नतीजों के बाद भारत और किन की सेना कुछ पीछे हटी है तो दोस्तों बिहार सुआ की ताजा खबरों में अभी के लिए इतना अपनी अविते के चैनल को सब्सक्रेम निकिया दो कर ले जिससे कि आपको बिहार सुआ की ताजा खबर रोजाना मिलती रहे